हिमाचल प्रदेश के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के सचिव अमिताभ अवस्थी ने ड्रग्स ऑफिस बद्दी में बैठक के दौरान कहा कि कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते मामलों के दृष्टिगत प्रदेश सरकार भिन्न भिन्न स्तरों पर व्यवस्थाओं को सुदृढ़ कर रही है तथा यह सुनिश्चित बना रही है कि प्रदेश में कोविड मामलों की वृद्धि को रोकने के साथ साथ कोविड 19 पॉजिटिव रोगियों को बेहतर सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाएँ। अमिताभ अवस्थी आज सोलन जिला के नालागढ़ उपमंडल के बद्दी में ऑक्सीजन उत्पादकों एवं वितरकों के साथ आयोजित बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे।
हम सब जानते हैं कि कोविड 19 के इस दौर में जिस तरह से केसेस बढ़ रहे हैं और लोग अस्पतालों में ज़्यादा दाखिल होने के लिए आ रहे हैं तो ऑक्सीजन एक बहुत महत्वपूर्ण कंपोनेंट बन जाता है। ये सुनिश्चित करने के लिए कि प्रदेश में किसी प्रकार की कोई कमी ना आए, ऑक्सीजन हर एक पेशेंट को सफिशेंट क्वांटिटी में अवेलेबल हो, तो मैं आज बद्दी आने का मकसद ये था कि यहाँ पर जितने लोग, चाहे वो मैन्युफैक्चर करते हैं, चाहे वो इसमें डील करते हैं, उन सब लोगों से बात की जाए और ये सुनिश्चित किया जाए कि प्रदेश में कोविड महामारी के दौरान पेशेंट्स के लिए ऑक्सीजन की किसी प्रकार की कमी ना हो।
सर हिमाचल में सर ऑक्सीजन के उत्पादन और आपूर्ति की क्या स्थिति है सर?
देखें, आज की डेट में अगर हम एनालिसिस करें तो अगर मान लें हमारी रिक्वायरमेंट 22 मीट्रिक टन के आसपास है, तो उसके अगेंस्ट हमारे पास लगभग 35 से 38 मीट्रिक टन की अवेलेबिलिटी रहती है। लेकिन हमें यहाँ पर ये चीज़ भी ध्यान में रखनी होगी कि आने वाले समय में पेशेंट्स बढ़ेंगे, आने वाले समय में प्रदेश सरकार ज़्यादा लोगों को ध्यान में रखते हुए, ज़्यादा गिनती को ध्यान में रखते हुए और ज़्यादा बेड्स क्रिएट कर रही है ताकि लोगों को अस्पतालों में लाके अच्छी से अच्छी ट्रीटमेंट दी जा सके। सो वो सारी चीज़ें भी फैक्टर इन करके कितनी अधिक ऑक्सीजन की हमें आवश्यकता है, उसकी आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए भी आज मैं यहाँ पर आया। इस समय हमारे पास डिमांड से ज़्यादा ऑक्सीजन अवेलेबल है, लेकिन जैसा मैंने कहा, ये डिमांड जो है जैसे जैसे बेड्स बढ़ते जाएंगे हमें इस चीज़ को बड़ा रेगुलर बेसिस पे रिव्यू करना पड़ेगा, स्टेट गवर्नमेंट के लेवल पे, यहाँ लोकल स्तर पर, और बार बार इसे हमें भारत सरकार से भी टेकअप करते रहना पड़ेगा ताकि ऑक्सीजन की आपूर्ति हमारे प्रदेश में सुचारू रूप से होती रहे और किसी को, किसी भी पेशेंट को ऑक्सीजन की कमी का सामना ना करना पड़े। अभी सबसे आग्रह कर रहे हैं क्योंकि ये एक आपदा है, हम सब जानते हैं, नेशनल ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल है, इसीलिए इसे हम पेंडेमिक कहते हैं। सो इस आपदा से निपटने के लिए हमने सभी से सहयोग की अपील की है, ख़ासतौर पर उन यूनिट्स से जैसे स्टील के यूनिट्स हैं या दूसरे यूनिट्स हैं जहां पर ऑक्सीजन की इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए बहुत खपत होती है। सो हमने उन सब से आग्रह किया है कि इस समय वो उस खपत को मेडिकल ऑक्सीजन के रूप में कन्वर्ट करें ताकि ये समाज के लिए उन लोगों का कंट्रीब्यूशन हो।
सर।
एक ऐसा समय है जहां कोविड की गिनती बहुत बढ़ रही है, जिस वजह से प्रदेश सरकार ने परसों जो है कुछ और रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज की हैं जो आज रात से लागू होने वाली हैं। लेकिन साथ ही साथ ये भी इस समय प्रदेश सरकारों को सुनिश्चित करना है कि जो हमारे मज़दूर भाई हैं, जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, जो गरीब लोग हैं, उनकी रोज़ी रोटी पे भी किसी प्रकार का असर ना पड़े। इसलिए आरटीपीसीआर प्रदेश में आने के लिए आज रात से मैंडेटरी हो जाएगा, लेकिन हमने उसमें अभी एक छूट का प्रावधान रखा है कि जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स में हमारे लोग काम करते हैं उनके पास आई कार्ड या कोई प्रूफ हो तो वो उससे उनका काम प्रदेश में एंटर करने के लिए चल जाएगा। नौ से दस उद्योग हैं जो ये कार्य कर रहे हैं और मुझे इस बात की खुशी है कि इस पीरियड में हम दो और उद्योगों को परमिशन देने वाले हैं। स्वास्थ्य विभाग आज या कल में उनको लाइसेंस जारी कर देगा, बाकी एन ओ सीज़ उन्हें मिल गए हैं ताकि वो भी मेडिकल ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर सकें। सो ग्यारह बारह के आसपास हमारे पास यूनिट्स हैं और जहाँ तक प्रोडक्शन का सवाल है उसमें हम कंफर्टेबल हैं ऑक्सीजन के लिए।
ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਤੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ Ajit ਨਿਊਜ਼ ਐਪ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ Ajit ਹਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ Daily Ajit ਤੇ ਹਾਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੇਜ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਸਾਡਾ Facebook page Ajit Samachar Hindi. YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ Subscribe ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ official YouTube channel Ajit web TV. ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ Ajit ਹੁਣ Twitter ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Twitter ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Daily Ajit ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਬਲੂ ਟਿਕ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਚੈਨਲ Daily Ajit। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਜੀਤ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ Apple TV ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਦਾ ਡਿਜੀਟਲ ਐਡੀਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ Ajit E-Paper ਐਪ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਚੈਨਲ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਜੀਤ।